नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
जगन्नाथपुर रथ मेला की तैयारी पूरी, Cm Hemant हुए शामिल। आज रथ यात्रा की धूम है। राजधानी Ranchi के ऐतिहासिक जगन्नाथपुर रथ मेला में शामिल होने के लिए श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ रही है। शाम पाँच बजे मंदिर परिसर से भगवान जगन्नाथ अपने भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ मौसी बाड़ी के लिए रवाना होंगे। इस अवसर पर होने वाली ऐतिहासिक रथ यात्रा में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सहित बड़ी संख्या में श्रद्धालु शामिल होंगे। बता दें, हर वर्ष आषाढ़ शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को होने वाली यह रथ यात्रा, जिसमें भगवान जगन्नाथ भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ अपनी मौसी के घर जाते हैं, इस बार भी हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। उड़ीसा के पुरी की तर्ज पर Ranchi के जगन्नाथपुर मंदिर से भी करीब 333 वर्षों से रथ यात्रा निकाली जा रही है। इस बार भी लोगों का उत्साह चरम पर है। पूरे मेला परिसर को सजाया गया है। लोगों की भीड़ को देखते हुए स्वयंसेवी संगठनों के साथ साथ आरएसएस, एनएसएस से जुड़े स्वयंसेवकों की टोली मेला परिसर में लोगों की मदद के लिए मौजूद है। वहीं मेला परिसर में बड़ी संख्या में सुरक्षा बलों को तैनात किया गया है और गाड़ियों का पड़ाव जगन्नाथपुर गोल चक्कर के समीप ही रखा गया है। पीएम मोदी और Cm Hemant ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को जन्मदिन की बधाई दी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू आज 20 जून को अपना पैंसठवां जन्मदिन मना रही हैं। द्रौपदी मुर्मू का जन्म 20 जून उन्नीस सौ अंठावन को उड़ीसा के मयूरभंज जिले के ऊपर बेड़ा गांव में एक संथाली आदिवासी परिवार में हुआ था। बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित कई नेताओं ने राष्ट्रपति को जन्मदिन की बधाई दे रहे हैं, साथ ही उनके अच्छे स्वास्थ्य व लंबे जीवन की कामना कर रहे हैं। पीएम मोदी ने द्रौपदी मुर्मू को जन्मदिन की बधाई देते हुए लिखा है कि राष्ट्रपति जी को जन्मदिन की बधाई, वह लोगों के कल्याण के लिए ज्ञान, गरिमा और प्रतिबद्धता की एक प्रकाश स्तंभ हैं। राष्ट्र की प्रगति को आगे बढ़ाने के उनके प्रयासों के लिए उनकी प्रशंसा की जाती है। उनका समर्पण हम सभी को प्रेरित करता है। उनके अच्छे स्वास्थ्य और लंबे जीवन की कामना करता हूँ। बता दें कि द्रौपदी मुर्मू ने 25 जुलाई 2022 को राष्ट्रपति पद की शपथ ली थी। इससे पहले वह Jharkhand की राज्यपाल थी। Jharkhand में भारी बारिश की चेतावनी, 21 से 23 जून तक अलर्ट जारी। Jharkhand में मानसून संथाल परगना के रास्ते प्रवेश कर गया है। मौसम विभाग Ranchi ने आज साहेबगंज, गोड्डा, पाकुड़, dumka, देवघर और जामताड़ा सहित अन्य जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया है। बता दें, Ranchi और जमशेदपुर में भी बारिश का पूर्वानुमान व्यक्त किया गया है। वहीं राजधानी Ranchi में मंगलवार को धूप खिली, लेकिन ठंडी हवाओं ने गर्म से राहत दी है। इसी बीच मौसम विभाग ने 21, 22 और 23 जून को पूरे Jharkhand में मूसलाधार बारिश की चेतावनी जारी की है। बता दें कि छह दिन की देरी से Jharkhand में आया मानसून अब किसानों और आम लोगों के लिए राहत लेकर आया है। मानसून ने Jharkhand में एंट्री ले ली है, लेकिन अभी भी कई जिले लू की तापमान में वृद्धि की चपेट में हैं। वहीं सोमवार को पलामू जिले में सर्वाधिक चौवालीस पॉइंट तीन डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया है।
धनबाद में रथ यात्रा की धूम। इस्कॉन संस्थान की ओर से भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा धूमधाम से शहर में शुरू की गई। भगवान जगन्नाथ की पूजन के बाद स्टील गेट से यात्रा की शुरुआत की गई है। पूजन कार्यक्रम में शहर के गणमान्य लोग मौजूद हैं। पूरा इलाका जय जगन्नाथ के नारे से गूंज रहा है। महाप्रभु के दर्शन के लिए काफ़ी संख्या में लोग आ रहे हैं। वहीं भारी गर्मी के बावजूद भक्तों की भारी भीड़ उमड़ी है। स्टील गेट के रास्ते हीरापुर होते हुए रथ यात्रा शाम पाँच बजे गोल्फ मैदान में पहुंचेगी। बता दें, संस्था की ओर से रात नौ बजे तक यहां सांस्कृतिक कार्यक्रम एवं महाप्रसाद का वितरण होगा। रथ के स्वागत के लिए steel gate, Sarai Thela, police line, Randhir Verma चौक सहित अन्य जगहों पर स्वागत के लिए लोग खड़े हैं। वहीं धनबाद एस्कॉन से जुड़े सात आईआईटीएंस ने इस बार अद्भुत और मोटर से संचालित होने वाले रथ का निर्माण किया है। जगन्नाथपुर रथ यात्रा को लेकर Ranchi के 26 स्थानों पर बनाए गए ड्रॉप गेट। आज Ranchi के जगन्नाथपुर पुरी में दोपहर बाद रथ यात्रा निकाली गई। भगवान जगन्नाथपुर बहन सुभद्रा और भाई बलभद्र के साथ मौसी बाड़ी जाएंगे। जगन्नाथपुर रथ यात्रा को लेकर पुलिस और प्रशासन भी अलर्ट मोड पर है। ट्रैफिक पुलिस ने 26 स्थानों पर ड्रॉप गेट बनाए हैं। इसके अलावा पांच जगहों पर पार्किंग की व्यवस्था की गई। वहीं ट्रैफिक एसपी ने सभी पुलिसकर्मियों को प्रतिनियुक्त स्थल पर समय पर तैनात रहने के निर्देश दिए हैं। ट्रैफिक एसपी ने यह सुनिश्चित करने को कहा है कि किसी भी हाल में जाम की समस्या उत्पन्न न हो। बता दें कि धुरती रथ यात्रा 29 जून को है। इस दिन भी ट्रैफिक की इसी तरह व्यवस्था होगी। Jharkhand में सात साल बाद शुरू हुई छब्बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया। राज्य के प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में सात वर्ष बाद फिर शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसे लेकर कार्मिक विभाग ने जेएसएससी को अधियाचना भेजी है। इसमें कहा गया है कि राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में सहायक आचार्य संवर्ग में नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाए। विद्यालयों में कुल छब्बीस हजार एक पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति होगी। शिक्षा विभाग द्वारा भेजे गए प्रस्ताव में कहा गया है कि नियुक्ति की कार्यवाही Jharkhand प्रारंभिक विद्यालय सहायक आचार्य संवर्ग नियुक्ति प्रोन्नति नियमावली के तहत होगी। अधियाचना पद जेएसएससी की किसी परीक्षा संचालन नियमावली के तहत नहीं आएगी। विभाग द्वारा नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने को लेकर आरक्षण रोस्टर भी जेएसएससी को भेजा गया है। अगले माह जेएसएससी द्वारा नियुक्ति को लेकर विज्ञापन जारी किए जाने की संभावना है। वहीं राज्य में सात वर्ष बाद प्राथमिक विद्यालय में शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो रही है। इससे पूर्व 2015 में प्राथमिक विद्यालय में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया था। बिजली विभाग अब उपभोक्ताओं को सिक्योरिटी मनी पर देगा ब्याज। बिजली उपभोक्ताओं के लिए खुशखबरी है। बता दें, Jharkhand बिजली वितरण निगम बिजली के 48 लाख उपभोक्ताओं द्वारा जमा किए गए सिक्योरिटी मनी पर ब्याज देने की तैयारी कर रहा है। इसके लिए एक नया ऐप बनाया जा रहा है। बता दें कि टैरिफ जारी करते हुए Jharkhand विद्युत नियामक आयोग द्वारा जेबीवीएनएल को हर साल में उपभोक्ताओं को सिक्योरिटी मनी पर ब्याज देने का निर्देश दिया है।
वहीं कहा था कि जिन उपभोक्ताओं को सिक्योरिटी मनी जमा और जब से जमा है तब से ब्याज देना निगम सुनिश्चित करे। मालूम हो कि सिक्योरिटी मनी पर ब्याज के लिए आयोग द्वारा कई बार निर्देश दिया जा चुका है, पर जेबीवीएनएल रसीद या अन्य कोई कारण बताकर सिक्योरिटी मनी नहीं दे रहा था। पश्चिमी सिंहभूम से पाँच आईडी बरामद। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले से सुरक्षा बलों ने पाँच आईडी बरामद किए हैं। इसके बाद बम निरोधक दस्ते ने उसे निष्क्रिय कर दिया है। एक बार फिर नक्सलियों की साजिश नाकाम हुई है। पुलिस को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से जंगल में आईडी बम छिपा कर रखे गए थे, लेकिन नक्सल विरोधी अभियान के दौरान सुरक्षा बलों ने इन्हें बरामद कर लिया। बता दें, नक्सल विरोधी अभियान में पुलिस को लगातार सफलता मिल रही है। सुरक्षा कर्मियों को निशाना बनाने के लिए प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी ने पाँच आईडी बम को जंगल में लगाया था। ऑपरेशन पर निकली पुलिस ने इसे बरामद कर लिया है, जिसके बाद निरोधक दस्ते ने निष्क्रिय कर दिया है। बोकारो के बिक्की ने चार दिनों में किताब लिखकर बनाया विश्व रिकॉर्ड। बोकारो जिला अंतर्गत फुसरो के सुभाष नगर निवासी इक्कीस वर्षीय लिविंग आइकॉन पॉल उर्फ बिक्की कुमार चार दिनों में किताब लिखकर दुनिया के सबसे तेज पुरुष लेखक बने हैं। World wide book of record की तरफ से उन्हें उनके किताब the topper of never went to college के लिए यह अवार्ड रिकॉर्ड दिया गया। बता दें, बिक्की का यह तीसरा वर्ल्ड रिकॉर्ड है। उनकी पहली किताब थी the topper of never went to school. दोनों बुक अमेजन और फ्लिपकार्ट पर उपलब्ध है। किताब की कीमत दो सौ पच्चीस रुपये है। इस बारे में बिक्की ने बताया है कि जब वह इस किताब का अंतिम पेज लिखा थे तब रात के दो बजकर पच्चीस मिनट बज रहे थे। गिरिडीह में अवैध बालू तस्करी के खिलाफ छापा। अवैध बालू तस्करी के खिलाफ डीसी नमन प्रियेश लकड़ा के निर्देश पर देर रात नक्सल प्रभावित पीरटांड के बराकर नदी के दुधनिया बालू घाट पर जिला प्रशासन ने छापेमारी की है। इस दौरान टीम ने दुधनिया बालू घाट से करीब एक दर्जन अवैध रूप से बालू लदे ट्रैक्टर को जब्त किया। पुलिस की कार्रवाई के बाद बालू माफियाओं में हड़कंप मच गया है। बताया जाता है कि डीसी नमन प्रियेश लकड़ा को यह सूचना मिली थी कि नक्सल प्रभावित पीरटांड के इलाके से बराकर नदी के माध्यम से रात के अंधेरे में बड़े पैमाने पर बालू की तस्करी हो रही है और बालू को गिरिडीह से धनबाद भेजा जा रहा है। श्रावणी मेला को लेकर शीघ्र दर्शनम की नई व्यवस्था। श्रावणी मेला को लेकर बाबा बैद्यनाथ मंदिर में शीघ्र दर्शनम की नई व्यवस्था और मंदिर परिसर में चल रहे कार्यों में तेजी लाए और तय समय पर पूर्ण करे, यह निर्देश एसडीओ सह बाबा मंदिर प्रभारी दीपांकर चौधरी ने सूचना भवन के सभागार में श्रावणी मेले के लिए आयोजित बैठक में दिए हैं। उन्होंने संबंधित विभागों को पदाधिकारियों को कहा है कि सभी 22 मंदिरों में हो रहे काम, क्यू कॉम्प्लेक्स की बिजली व्यवस्था, शौचालय, पेयजल, साफ सफाई एवं अन्य कार्यों को भी यथाशीघ्र मेला शुरू होने से पहले पूरी कर ले, इसमें कतई कोताही नहीं हो। सभी विभाग इसे गंभीरता से लेकर तेज गति से काम पूरा करवाए। एसडीओ ने सभी अधिकारियों व एजेंसियों से कहा है कि श्रावणी मेला के लिए काउंट मैनेजमेंट, शीघ्र दर्शनम, विधि व्यवस्था व सुरक्षा व्यवस्था को लेकर किए जा रहे कार्यों को सत्ताईस जून तक हर हाल में पूरा कर ले।
दिवंगत शिक्षा मंत्री की पत्नी और पुत्र शिबू सोरेन से की मुलाकात। Jharkhand के पूर्व शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी और पुत्र अखिलेश महतो उर्फ राजू महतो ने Jharkhand मुक्ति मोर्चा के सुप्रीमो शिबू सोरेन और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मां रूपी सोरेन से उनके आवास पर मुलाकात की और उनका आशीर्वाद लिया। बता दें, इस मुलाकात को लेकर हालांकि न तो Jharkhand मुक्ति मोर्चा की ओर से और न ही पूर्व शिक्षा मंत्री की पत्नी और पुत्र की ओर से कोई बयान जारी किया गया है। बावजूद इसके यह कयास लगाए जा रहे हैं कि डुमरी विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनाव में दिवंगत जगरनाथ महतो की पत्नी चुनाव लड़ेंगी या बेटा, अभी तय नहीं है। पार्टी जल्द करेगी इसकी घोषणा। धन्यवाद।